नमस्कार मैं खुशी और आप देख रहे हैं RPS समाचार आईए रुप करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर उन्नाओ में बाइक हाथ से में युवक की मौत साथी गंभी रूप से घायल बेकाबू बाइक विजली के खंबे से टकराई उन्नाओ के मौरावा थाना चेतर में देर रात एक युवक दर्दना खासे में एक बाइक सवार युवक की मौत हो गई और उसका साथी गंभी रूप से घायल हो गया बाइक अनियंत्रित होकर विजली के खंबे से टकरा गई थी पुलिस ने शब को कब्जे में लेकर पोस्ट मार्डम के लिए फेज दिया है उन्नाओ के मौरावा थाना चेतर के हिलोली करदहा मार्ग पर छत्रपाल खेडा गाओं के पास देर रात एक बाइक दुरगटना में 20 मर्चिय नंदिकिशोर की मौत हो गई और उसका साथी आशीस गंभी रूप से घायल हो गया घटना उस वक्त हुई जब दोनों युवक संदाना से हिलोली इस्तित एक धाबे पर खाना खाने जा रहे थे संदाना गाओं निवासीर रामलाल का बेटा नंदिकिशोर और रामपुर गाओं के सुद्धु का बेटा आशीस तेर रात बाइक पर सवार होकर फिलोली जा रहे थे चत्रफाल खेडा गाओं के पास उनकी बाइक बेकाबू होकर बिजली के खंबे से चकरा गई इस हाथ से में नंदिकिशोर की मौके पर ही मौत हो गई जबकि आशीस गंभी रूप से घायल हो गया घायलों को तुरंट सामदा एक सास सेकेंड सी एच सी मौरावा ले जाया गया जहां डॉक्रों ने नंदिकिशोर को मुरत खोचित कर दिया आशीस की खंबीर हालत को देखते हैं उसे जिला अस्पताल रैफर कर दिया गया मौके नंदिकिशोर चार भाईयों में सबसे छोटा था और उसकी मौत से परिवार में कहराम मचा हुआ है उसकी मा रामलली पद्नी किरन, पांच बरसी ये बेटी रिधी और भाईयों लक्षमर दीपू घंजयाम समयर परवार के अन्य सदर से शोक में डूबे हुए हैं खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमश्कार और देखते रहे आरपियस समाचार ऐसे ही लेटेस अब्डेट्स के लिए हमारे चैनल आरपियस समाचार को सबस्क्राइब करें